Now the derivation is mirror formula, and the mirror formula is a relation between, uh, image distance, object distance and focal length. और ये फॉर्मूला मैं कंकेव मिरर के लिए प्रूव करने जा रहा हूं, आप ये सेम फॉर्मूला कन्वेक्स मिरर के लिए भी प्रूव कर सकते हो by following the same steps. उन्हीं स्टेप्स को फॉलो करके आप कन्वेक्स के लिए भी कर सकते हो। तो देखिए यार, कंकेव मिरर कंसिडर कर रहा हूं, आपको पता है कंकेव मिरर के अंदर क्या होता है, आउटर सरफेस जो होता है वो पॉलिश्ड होता है, इसलिए मैंने आउटर सरफेस को पॉलिश कर दिया। अब ये हमारा पोल था और पोल से पास होने वाली एक्सेस को क्या बोलते हैं, this is known as principal axis. अब मैंने क्या करना है यार, इसके लिए बहुत एक सिंपल से तरीके को अपनाते हैं। हम इसके अंदर फोकस मार्क मार्क करते हैं, इसके अंदर सेंटर ऑफ कर्वेचर मार्क करते हैं। सपोज ये इसका फोकस हो गया, लेट कर लिया मैंने, और ये इसका सेंटर ऑफ कर्वेचर हो गया। एक ऑब्जेक्ट को मैंने यहाँ पे पीछे रख दिया, इसका नाम था एबी। ये सब मैं मेंशन करने वाला हूं, ये आपको लिख के बताने वाला हूं। मैंने एक ऑब्जेक्ट कंसिडर करा जिसका नाम एबी था and it is placed beyond C, मैंने इसको सी से पीछे रखा। अब करना क्या था, अगर जो हमारे पास ये पैरेलल लाइट है ना, ये पैरेलल लाइट थी, ये पैरेलल लाइट कहां से पास करती है, फोकस से पास करती है, और जो सेंटर से पास करने वाली है वो अपने पाथ को क्या कर जाती है, रिट्रेस कर जाती है। लेकिन इसके अलावा यहां पे इमेज बन चुकी है नो डाउट, इसके अलावा मुझे एक रे और बनानी पड़ेगी। अब वो जो रे है ना, वो रे क्या बोलती है, दैट अगर ये लाइट आई एंगल पे जा रही है, ये लाइट आई एंगल पे जा रही है, दिख रहा होगा आपको आई एंगल पे जा रही है, तो ये यहां से आर एंगल पे निकल के चली जाएगी, यहां से आर एंगल बनाएगी, और ये तीनों रे एक पॉइंट पे मीट कर रहे हैं तो यहां पे इमेज बन जाएंगी। और इस इमेज का नाम क्या होगा, ए डैश बी डैश। इस इमेज का नाम क्या होगा, ए डैश बी डैश। अब मैं ये सारा कुछ आपको लिख के बताने वाला हूं भी कैसे आपने लिखना है। हमने क्या करा है, consider a convex mirror, sorry concave mirror, consider a concave mirror, एक कंकेव मिरर हमने कंसिडर कर लिया ऑफ फोकल लेंथ एफ, जिसकी फोकल लेंथ कितनी है हमारे पास, एफ। एन ऑब्जेक्ट, एक ऑब्जेक्ट था जिसका नाम क्या था, an object A B is placed beyond C, कहां रखा गया, सी से पीछे। An image, an image A dash B dash is formed, ये फॉर्म होगी किसके बीच में, in between C and F, C और एफ के बीच में। क्या बात क्लियर है? What I need to find, मुझे रिलेशन निकालना है इमेज डिस्टेंस, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और फोकल लेंथ का। अब देखो यार कैसे निकलेगा, एक सिंपल सी बात करता हूं। यहां से ये जो पोल से ऑब्जेक्ट तक का डिस्टेंस होता है यू, पोल से इमेज तक का डिस्टेंस होता है वी, पोल से फोकस तक का डिस्टेंस एफ, और पोल से सेंटर तक का डिस्टेंस आर, पोल से सेंटर तक का डिस्टेंस आर। क्या ये बात क्लियर है? हाँ सर, बहुत बढ़िया से। अगर हमने इनके बीच का रिलेशन निकालना है ना, तो we need to consider this similar triangle. हमें यहाँ पे सिमिलर ट्रायंगल देखने पड़ेंगे। अब सिमिलर ट्रायंगल्स की बात करूं ना, कौन कौन से ट्रायंगल सिमिलर हैं, यहां से हमारे को दिख रहा है, देखो यार ए बी और पी, एक था ए डैश बी डैश और पी, अब ए बी पी और A dash B dash P, इसके अंदर आई और आर बन रहे हैं। अब तुम्हें पता है लॉज ऑफ रिफ्लेक्शन में तुमने पढ़ा हुआ angle I is equal to angle R, जितने एंगल पे लाइट आएगी उतने एंगल पे वापस जाएगी, पढ़ा है ना। तो यहां से क्या दिख रहा है, ये A B P, A B P और A dash B dash P के अंदर आई और आर बराबर है, और यहां पे एंगल 90 और इधर भी एंगल 90 है और इधर भी एंगल 90 है, ये दो एंगल 90 के भी बन रहे हैं। अगर सिमिलर ट्राइंगल का रूल क्या होता है, अगर दो एंगल इक्वल हो जाते हैं ना, if any of two angles of two triangles are equal then the triangles are similar, और अगर ट्राइंगल सिमिलर हो जाती है ना, उनकी साइड्स की रेशो आपस में इक्वल हो जाती है। जैसे बात कर रहा हूं triangle, triangle A B P is similar to triangle A dash B dash P, ये दोनों ट्राइंगल आपस में सिमिलर है। अगर ये दोनों ट्राइंगल आपस में सिमिलर है तो आपको पता होगा सिमिलर ट्राइंगल्स में कभी भी साइड इक्वल नहीं होती, साइड्स की रेशो इक्वल होती है। देखो इधर हाइट कौन सी है, ए डैश बी डैश, इधर हाइट कौन सी है, ए डैश बी डैश, इधर हाइट कौन सी है, ए बी, इधर हाइट कौन सी है, ए बी, इसका बेस कौन सा है, ए डैश पी, इसका बेस कौन सा है, ए डैश पी, और इसका बेस कौन सा है, ए पी। देखो मैं क्या बोल रहा हूं, जो दो सिमिलर ट्राइंगल्स है ना, उनकी साइड हाइट की रेशो और उनके बेस की रेशो आपस में बराबर है। इसकी हाइट है ए डैश पी और इसका ए डैश बी डैश और इसकी ए बी, इसका बेस ए डैश पी और इसका ए पी, इन दोनों को कर दिया बराबर। Now will call this equation as equation 1। अब यार, अब ये यहां से तो कोई रिलेशन आएगा नहीं, इसलिए मुझे एक और सिमिलर ट्राइंगल ढूंढने की जरूरत है इसके अंदर, मतलब कौन सा पेयर ऑफ सिमिलर ट्राइंगल बन रहा है। देखो अब एबीसी और A dash B dash C, ये वर्टिकली अपोजिट एंगल, ये 90 और 90 के एंगल, तो ये वाले दोनों ट्राइंगल भी आपस में क्या हो जाएंगे, सिमिलर। आपको सिमिलर प्रूफ करके नहीं दिखाने, सिर्फ लिख देना सिमिलर है, सिर्फ लिख देना सिमिलर है। तो कैसे लिखोगे, triangle ABC is similar to triangle A dash B dash C, ABC और A dash B dash C आपस में सिमिलर। फिर से इसका हाइट क्या है, ए डैश बी डैश, और इसका हाइट क्या है, ए बी, इसका हाइट क्या है, ए बी, इधर वाले का बेस क्या है, ए डैश सी, और इधर वाले का बेस क्या है, ए सी, इधर वाले का बेस क्या है, A C. Name this equation as equation 2। ये दोनों फिर से बराबर, ये दोनों फिर से बराबर। अब दोनों का लेफ्ट हैंड साइड देखो जरा, from equation 1 and 2, from equation 1 and 2, first और सेकंड इक्वेशन से देख रहा हूं, दोनों का लेफ्ट साइड इक्वल है तो दोनों की राइट साइड भी इक्वल होगी। मतलब A dash P upon A P ये किसके बराबर हो जाएगा, A dash C upon A C. जब दोनों का लेफ्ट हैंड साइड बराबर है तो दोनों का राइट हैंड साइड भी क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। अब कर दिया बहुत आसानी से, हमने दोनों के राइट हैंड साइड को इक्वल कर दिया। अब आओ डिस्टेंस ढूंढते हैं, ए डैश पी किसके बराबर है, ए डैश से लेके पी तक, ए डैश से लेके पी तक ये डिस्टेंस इमेज डिस्टेंस के बराबर है। ए डैश से लेके पी तक इमेज डिस्टेंस हो गया।
और ए से लेके पी तक, now what about AP? AP किसके बराबर है? Object distance, that is U. इसके बाद the next thing is A dash C, A dash से लेके सी तक ये डिस्टेंस, ये डिस्टेंस कैसे निकलेगा? अगर मैं आर के अंदर से इस वी को माइनस कर दूं तो मेरे पास आर के अंदर से वी को माइनस कर दूं तो ए डैश सी आ जाएगा। तो ए डैश सी किसके बराबर होगा? R minus V, R minus V. What about next distance, that is AC. अब ये AC किसके बराबर है? AC कैसे निकलेगा? ए से लेके सी तक ये डिस्टेंस निकालना है। इफ आई डू यू के अंदर से आर को माइनस कर दिया जाए तो you minus are आपको AC दे देगा, you minus are आपको AC दे देगा। क्या बात क्लियर है? ये चारों डिस्टेंस निकल गए। अब, अब जब चारों डिस्टेंस निकल गए, उठा के पुट कर दो, आंसर आ जाएगा। चलो आओ देखते हैं इसके अंदर। तो भाई यहां से क्या था हमारे पास, A dash P upon A P is equal to A dash C upon A C. A dash P किसके बराबर आया था? देखो ये आया था वी के बराबर और ए पी आया था यू के बराबर। ए डैश सी किसके बराबर आया था? R minus V, this is R minus V. और फिर उसके बाद आया था हमारे पास you minus are, इसको मल्टीप्लाई करा v into U minus R is equal to U into R minus V. V U minus V R is equal to U R minus U V. ये नेगेटिव इधर आके positive, U V plus U V is equal to U R plus V R. तो ये twice of U V is equal to U R plus V R. Now do one thing, divide both side by U V R, divide both side by UVR, दोनों साइड यूवीआर से डिवाइड कर दो। जब इसको यूवीआर से डिवाइड करा क्या बना? टू बाई आर। जब इसको यूवीआर से डिवाइड करा, यू से U cancel, R cancel, one by V, फिर इनको कैंसिल करने के बाद one by U. Now what about, आपने सुना है ना भाई R is equal to F by two, F is equal to, ना सॉरी ये रिलेशन थोड़ा सा मैंने गलत लिख दिया, थोड़ा सा गलत लिख दिया, F is equal to R by two होता है, F is equal to R by two होता है। तो यहां से वन बाई एफ किसके बराबर होगा? Two by R. One by F किसके बराबर होगा? Two by are. आसान सा रिलेशन। अब देखो टू बाई आर को क्या लिखने वाले हैं, टू बाई आर को क्या लिखने वाले हैं, two by R will become one by F and this is equal to one by V plus one by U. लो भाई ये मिरर फॉर्मूला हो गया derive, this is the mirror formula, ठीक है। और ये मिरर फॉर्मूला आपको बहुत बहुत इंपॉर्टेंट पेपर के अंदर डेरिवेशन आ सकती है, मिरर्स ऐड किए गए हैं इस बार, ठीक है। और भाई अब मिरर फॉर्मूला ड्राइव हो गया <coughs> तो इसके लिए अब इसको बता दूं, इसकी मैग्निफिकेशन होती है H two by H one is equal to minus V by U. और अगर इसकी मैग्निफिकेशन नेगेटिव आ जाए ना तो इसका मतलब आपकी रियल इमेज है, ध्यान रखना। और अगर मैग्निफिकेशन पॉजिटिव आ जाती है तो इसका मतलब वर्चुअल इमेज है, ध्यान रखोगे।
वर्चुअल इमेज है, ध्यान रखोगे। और अगर इसका इमेज डिस्टेंस पॉजिटिव आता है तो इसका मतलब मिरर की बात कर रहा हूं तो वर्चुअल इमेज है, और अगर मिरर डिस्टेंस नेगेटिव आता है तो ये आपकी रियल इमेज है। ठीक है, ये मिरर के लिए वैलिड है, ध्यान रखना। Next now will move to the next derivation now. Thank you so much.